गुद मॉर्निंग स्टुडेंट्स वेलकम टू पंजाबी क्लास ऑफ प्लास वन डियर स्टुडेंट्स एहे नावल मड़ी धा दीवा कांड दो दी दूसरी वीडियो है इस वीडियो विच असी कांड दो दे सफा 14 अथे 15 दी रीडिंग करांगे पर उस्तों पहला असी इस कांड दे सफा 12 अथे 13 दा फीडबेक लवांगे पाव अपने पूरव ग्यान दी पर्ख करांगे हांजी सफा 12 अथे 13 दे पूरव ग्यान दी पर्ख ले पहला प्रशन है जगसीर सवेरे उठ दियां ही किसनू अवाज मारता है ते क्यूं इस प्रशन दा उत्तर है जगसीर सवेरे उठ दियां ही आपनी मा नंदी नू अवाज मारता है तां जो उचहा बना सके प्रशन नमबर दो जगसीर तरम सिंग दे कर की लेंड जान दा है इस प्रशंदा उत्तर है जक्सीर तरम सिंग देकार आपना खेत वोन लई उस दे बल्द लेन लई जान्दा है प्रशं नम्बर तिन, पंता कोंड सी ते ओ किहु जहे सुबा दा मालक सी उत्तर, पन्ता, तरम सिंग दा वढड़ा मुंड़ा सी, ते ओपड़े ही खरवे सुबाः दा मालक सी प्रश्य नम्बर फोर, जिक्सीर नूँ बल्द देन तूँ जवाब किस ने दिथा सी? उत्तर जगसीर नू बल्द देन तो जवाब तरम सिंग दे वड़े मुंडे पंते ने दित्ता सी प्रश्य नम्बर पंच जगसीर दा की वेह के त्रा निकल जान्दा है उत्तर जगसीर दा आपनी रपड होई पैली नू वेह के त्रा निकल जान्दा है प्रश्य नम्बर 7 तरम सिंग दे प्यो नू प्यो ने ठोले नू किन्ने विगे जमीन दित्ती होई सी उत्तर तरम सिंग दे प्यो ने ठोले नू चार विगे जमीन दित्ती होई सी प्रश्य नम्बर 8 तरम सिंग ठोले नू किस दा रूप समझदा सी इस प्रशन दा उत्तर है तरम सिंग ठोल ले नू अपने प्योधा ही रूप समझदा सी हांज डियर स्टुडेंट्स सफा नंबर बारा अते तेरा दे फीडबैक पाव पूरव ज्यानतों बाद सानू एस पश्टुन दा है कि इस इना दो सफ्यां दे उपर जगसीर अपने खेत नू वोणली तरम सिंग दे बल्द लेके जानदा है ते रा विच ओ तरम सिंग ते उस दे पुतर पंते दे सुबादी तुलना करदा है ते तुरेया जानदे ही ओ अपने प्योध थोल ले ते तरम सिंग दे प्योध दिवा दे कांड नंबर दो दे सफा नंबर 14 आते 15 दी रीडिंग करांगे पर उस तो पहला आसी सफा नंबर 14 दे उखे शब्दां दे अर्थां दी चर्चा कर दे हां हानी फर्स्ट वर्ड है निर्जिंद बहां निर्जिंद बहां तो पाव है बेजान बहां बोल पुगा दिते पाव गलपूरी कर दिती जहां वचन पूरा कर दिता नेक्स्ट वर्ड दुरैत, दुरैत तो पाव है, दुजैग दी पावना, वेत रखनी, जाँ कोई फर्क करना वाल लग दी, जित्थों तक पहुंच सी, पुगाई जान्दा सी, पूरा करी जान्दा सी नेक्स्ट चब्ड है सीरी, सीरी दा अर्थ है काम्मा, जियों जियों एक वाकंश है, जिस दा अर्थ है जिवें जिवें नेक्स्ट वर्ड है, पेठ नहीं सी दित्ती, पाव साथ नहीं सी छड्या नेक्स्ट है खेबडवी प्यासी, खेबड़ना, लड़ना, चगड़ना, थ्रमे नाल, तीरज नाल, पौंदी ये, पौंदी ये तो पाव चंगा लगदा है, की पौंदा है? सिदान तक, विचारात्मक, जजदियां, चंगियां लगदियां, वड़ड मरदे, लड़ड मरदे हन, गर्चियां वरगी, गर्चियां वरगे तो पाव है, उच्चे लम्मे नरुए, ते सडॉल स्रीर वाले गबरू, तक एखान दे, रूल दे फिर दे, मरेया सप गल आवरह है। इसदा अर्थे है कि कोई काटे वाला या नुक्सान वाला कम करना। खीसा, खीसा दा अर्थे है जेब, परवस्त, देखपाल, कुशगनी, बाधिशगनी, तहली दा परिवार, पाव तहली दिया टानियां उस दे पत्ते आध, पलुसिया, पाव पलुसिया, पत्तियां दा कूला पाण जा नर्माई Students, now we will start the reading of page number 14 हाँज प्योव दी मौत मगरू तरम सिंख ने जगसीर दे प्योव नाल अपने प्योव दे बोल पुगाधते सन पाव तरम सिंख ने अपने प्योव नाल जो वचन कीता सी उसनू पूरा कीता सी ओधियाती यांदे व्या उस आप कीते किस दियाती यांदे व्या कीते ठोले दियाती यांदे ओधे करदा सारा खर्च अपने जिमें ले ले लिया बुढ़ा स्रीर होन करके जिक्सीर दे प्योवतों बहुता कम नहीं सी हुन्दा पर तरम सिंग ने कदे कोई दुरयात नहीं सी रखी। पिटाइना 17 दा अर्थी है कि तरम सिंग दे प्योव ने जोस्तों वचन लेा सी ओ उसने तोड निबाया सी। उसने ठोले दा स्रीर बुजुर्ग होन दे बावजूद वी। ओदे नाल कदी कोई वितकरा जान दुरयात दी पावना नहीं रखी सी। बलके उसने करदियां सारियां जिम्मेवारियां अपने से लयालें आ सान। तो उसने तीयां दे व्यावी अपने हथी आप कीती सान। तेरा प्यो मेरी बाँ तैनू फड़ा के गया सी। तैनू में एदी बाँ फड़ा चले हैं। एदा सब्वो कुछ आजतों तेरे जिम्मी हैं। आवदा प्राबना के रखी। इस तरह ठोला जगसीर दी जिम्मेवारी तरम सिंग नू सौप दिन दा है। ते तरम सिंग नू पूरी वाल आ रहा सी कि उसनू निभा सकी। जगसीर वाथी सीरी नहीं सी समझया। आवदा अपनी कामा नहीं सी शंग्या। नहीं सी समझया। ठ्रमे नल आख दा, काका, पता नी कीदे कर्म खानेया, कीदे कर्म खानेया पाव की कीदी किस्मत दे सहारे उखा रहे हन, इनना तत्या पाणिया नल करनी बल दे हुंदे, तत्या पाणिया नल करनी बल दे हुंदे, पाव किसे दा माडा चित्वन नल, जा किसे दा माडा सोच प्रम्हेन नाल नहीं हो चन्दा, थोड़े वर्गे बहुते स्यानया नू उत्ते रब वीख दे, खबरे उन्नू की पौंदी यह, की पौंदी यह तब आवे हैं कि परमात्मा नू की चंगा लगदा है, जां परमात्मा दा की पाना है, इस बारे मनुख कुझ भी नहीं कह सकत यह नहांकार नी चंगा हुंदा, सब आपो अपने कर्म खान देया है, कोई किसे नू की देन जुका, सो इस तरह तरम सिंग पंते नू ठ्रमे नाल समझा दिन्दा है, पर पंते नू ए सिदान तक जहीं गल्ला नहीं संजाच दियां, पर पंते नू अपने प्यो तरम सिंग के पहली उन्जी देश डी सी, पंजवे-पंजवे हिस्से उत्ते गर्चियां वर्गे गबरू, सीरी रललली तक के खांदे फिर देशान, पर उन्ने ए वदू दा मरिया साप चोथे हिस्से उते गल पाच दिया सी, असल वेच पंता ए सोच दा सी, कि आजकल जो महंगाई द जमानना है, ओदे विच्ता लोग पैसे पैसे पिछे कदू जिन लड़लड मर रही हन, ते सबतों वद के जदोंने एक सीरी नू चार विगे पैली दिती हो इसी, ते उपरों उसनू अपनी जिंस दा जा अपनी आमदन दा पंजवा हिस्सावी, ओदे सीर पुने दे इस से तौरते दिन दा सी, जद की इस दे उल्ट पंते दा ख्याल सी के आज कल तां स्रीरक तौरते तंदरुस्त, उचे लंबे, स्डॉल स्रीर दे, मालक बहुत सारे ऐसे सीरी गबरू सन, जो ननल सीरी डलन लई तक के खांदे फिर दे सन, पर उस दा प्यो सी के एक काटे वाला क करी जा रहा सी, जक्सीर एनाई सोचा वीच प्या खेद दे निड़े अपड़ प्या, खेद दी उरली वाट उते बल्दा नू खड़ा करकी, उस सिद्धा टाली कोल गया, खीसा फ्रोल की, उस चौडा दे कुछ दाने ते गुर्दी रोडी कड़ी ते टाली हेट बनी, मड टाली दी पूरी परवस्त रखी, जे तू मेरा पोत्तेता, इस तो सबस्ट उन दा है कि जदो जक्सीर अपने खेद वीच अपड़दा है, ता सब तो पहला अपने प्योट ठोले दी मडी कोल जान दा है, जो कि उस खेद वीच लीच टाली दी हेठा बनी हो इसी, ते ओ एस मडी ते टाली दी खातर वी तरम सिंग नू पंते नाल कई वार जगड़ना प्यासी, एक सीरी दी मडी आपने खेद वीच बनी कोई दुद पुत वाला जिमीदार कि में सय सक्दा सी, उन्ज ही एक कुशगनी गाल सी, पर तरम सिंग एस पिछे वी पूरी तरा अड़या सी, तो इस तरह एक टाली वी ते टाली बनी ठोले दी मडी वी तरम सिंग ते पंते वेचे हमेशा खेबड़दा कारण बनी रही सी, जक्सीर ने मत्था टेक के से रूता चुकिया, ता ओनू टाली दा परिवार पिछले वरे नालो दूना हुया लगिया, ओठके उस एक नी निगा मारी, हाँजी स्टूडेंट्स असी पेज नंबर 14 दी रीडिंग किती है, हाँजी सफा 14 दी रीडिंग तो बाद सानू इस पश्टून दा है कि तरम सिंग ने अपने पिवो दी दोत तू बाद, जिथे ठोले नू पिवो वांग समझे है, उथे ठोले दी मौतों ब पड़ता है, तो टाली हेट बनी ठोले दी मडी नू मत्था टेक दिया, उस दे आखरी भोल चेते गरता है, इस टाली हेट बनी मडी कारण भी कईवर पंता तरम सिंग नाल चगड चुका सी, क्योंकि ओ एक कुशगनी गालता है ही सी, सबतों वद के पंते नू के सीरी दी, आपने खेत विच बनी मडी बहुत अखर दी सी, इस टों बाद जक सीर टाली वाल निगा मार दा है, ता उस नू टाली बडी ही हरी परिपरतीत हुंदी है, नौ वी विल डिसकस दा वर्ड मीनिंग ऑफ पीज नंबर फिफ्टीन, पीज नंबर फिफ्टीन, फर्स्ट तरवी निगाह दा अर्थ है हलकी जी निगाह, घंव नजर मार, नेक्स्ट वर्ड है, मोहांदरा, मोहांदरा तो पाल है, चिहरा मुरा, तीसी, तीसी पाल तोर ताई, तोर उपर थे हर नाडिया, हर नाडिया दा बेटा, एक लकड सान्द हुंदा है, जो बलदा दे विच एक शिकंजा टाइप हुन्दा है जिस्दा मकसद यह हुन्दा है कि बल्दा नू सेध विच कासकी रख्या जा सके तांकि वो एक सार चलन ते काबू विच रहन ते सियाड ठीक तरह निकल सके अगला वर्ड है हथीली हथीली पाव हाल दा ओ हित्सा जिस उपर हाली अप दो बदी सरड सरड कादे कटे जान दी अवाज होंक पावेक्तरा दी सुगंध जा महक नेक्स्ट है रीत रीत दा अर्थ है रसम जा कोई पिर्थ पई होनी जिसनू निबोना हांजी नाव वी विल स्टार्ट दा रीडिंग उत्ते तरवी निगा मारी चान दी मद्धम चाननी विच उननू इनना विच्चों आपने प्योधा मोहांदरा दिसीया आँजी जगसीर ने जदों टाली दे पत्तियाँ वाल हलकी जी नजर मारी ता उननू इंज लग्या जेमेस टाली दे पूरे परिवार विच्चों उस प्योधा मोहांदरा जा उस ता प्योधा नजर आ रहे होगी ते कोच चेर उटाली नू इननू मोड़ तों टीसी ताइंती आँज नाल वेंदा रहे हैं परचांट चक कुवेले धा ख्याल करके जकसीर कहल नाल बलदाँ कुड़ आया ता उस हर्णाणियां कस ले जोहां जगसीर रपढ़ होन करके उस पहला हथी ली ते बौधा दबा ना दिता पर जदो उन्हों ख्याल आया कि खबरे पंता दोरण भी देवे के ना ताँ उस सारे दबा नल चो तसा दिती पहला जो जगसीर है वो बल्दा नो थापी दे के हथी ली ते कोई बौधा दबा नहीं पहुंदा पर जिमें होदे माने वेचे ख्याल होंदा कि शायद पंता उसनों दूरी वरी पहली वहोंड ले बल्द ना देवी ताँ ओ फिर हथी ली उते अपने हाथ दा दबा वदा द कि केवल मिट्टी ही नहीं पाकियोंना दे जुस्से विच इनी ताकत है कि ओ ता पत्थरा नो भी पाड सक दी हन ए दो में बल्द उस आपने हथी दो दिचूंगा आचूंगा के पाले सन जदो तरम सिंग नों कहके ओ गवू दे दो थान इनना वास्ते मलो जोरी शुडाले ता तरम सिंग दी कारवाली तन्नों वी वश्रूआ नाल ओदा मो वे के कोई बहाना नाल आया जान दा हां जी ते तन्नों दा जिकर आया है तन्नों किस दी कारवाली है तरम सिंग दी कारवाली है ते जदो जगसीर वश्रूआ नाल मो कारदा हो या उसनों दो दे शड़न जोर दिन दा ता उसनु उस दे वास्ते दोद उना वास्ते दोद छड़ना ही पेंदा सी बल्दा ने तुर लीमारी ते खबड वेचे तस सी जो सरड़ सरड़ आरी वांग तरती नू चीरन लगपे इस दा अरथी है कि जदो जगसीर ने बल्दा नू हिक्या ता बल्दा ने जी इक दम हल नू खिच्या ता हाल दा जोजला फाला हुंदा है जो जमीन विछ टास्दा है वो दे शमीन विछे तसन दे नाढ़ जो मेंने नाल कॉपने लिख झाल आए जान लगपे या खबल कट़्चे जान लगपे तो इस तरह वतना है तरह उस चलन रर दिटा प्रती जिया ओन लग भिया अश्के मेरे शीरां दी उस बलदानू खलाशेरी दिती तो होर तिखे होगे ती वरे ओदे प्यो इस पैली नू वोंदा रहा सी ती वरे ओदे प्यो दा मुड़का इस मिट्टी विच राचदा रहा सी, ते होन जगसीर जदो हुए खेत वहाँ लग दा ता उन्नों मिट्टी विच मुड़के दे मुश्क वरगी होंक उण लाग पेंदी पता नहीं क्यों तरम सिंग दे होर खेत वहाँ दिया जगसीर नू मिट्टी विच दे जही होंक नहीं आई सी सो इस तरह इना 17 विच जगसीर दे इस पहली नड मो प्यार नू उजागर कीता गया है कि जदू वो इस खेद नू वोँदा सी ता नू इंज लागदा सी कि जमें इस खेद दी मिटी विच चोए उस दे प्योट ठोले दे मुड़के दी खुशभू आ रही हुए वोँदे याँ इस पहली दी अपनात बारे जगसीर नू अपने प्योधियां कई गल्ला चेते आउँ दी पावे है कि जदू जगसीर इस खेद नू वोँदा था वोँदे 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 अपने प्योट ठोले नाल सबंदत कहीं ख्याला मेंच डूब जान दा एदे दा दाने कदी मंडी ने सी वेच दा केवल इस खेद दाने वो खान ले ते जाँ फिर अगली फसल दा बीज पॉंड ले ही कारवेच राख दे सान किन्नी लोड पैजान दी ओएक दाना भी ना वेच दी जे नंदी ओधे एस कमडा पिछे लड़ दी ताउ बड़ी गंबी इरता नाल आख दा कमडिए कदे किसरे पागांवाले ने दोध पोत भी वेच ये नंदी हूर गुसेज आ के आख दी शुदा देया मारिया किदर दोध पोत दी गल ते किदर दाने कोई गल बणी करदा आन दाना कि ते दोध पोत नालों काट खुंदा कमडिए कौछ सोच करिए पर जही सोच केवल जकसीर दा प्योई कर सकता, नंदी ता कई वारी उसनों चोरियों दाने दे के हटियों सोधा लेयों दी, जकसीर नुपावे निक्के हुं दियां इनना गल्ला दी समझना पैंदी, पर प्योधियां एक कमलियां, रमलियां, कल्लां उन्नु चंगियां अजे ताई इस खेत दा आन, उस प्योवांग एक वी दान, कदी नहीं सी विच्या, स्विते सपष्ट कीता गया है, कि जिस तरह ठोले दा इस खेत नाल आपना पन सी, उससे तरह जकसीर वी इस खेत नु लेके बहुत पावोग सी, ते उन्हें आपने प्योधियों इस रीत होंदा है, कि इह सफा पढ़के, पता लगदा है कि जिकसीर जदों आपनी टली वाली तर्वी जी निगा मारदा है, ताँ उस नु उस विचों आपने प्योधा मुहांदरा नजर ओंदा है, फिर ओ बलदा नु थापी दे के हालवांड लग पेंदा है, ताँ पहला ओ थी पहली ते काट दबाप होंदा है, पर ए सोचके कि जे पंते ने पहली दूरी वार हाल ना चलौन दिता, ताँ ओ पूरे दबानल चो तसा दिन्दा है, ते खबल विच तसी चो आरी वांग का अनु चीरन लग पेंदी है, पहली वोंदा है जिकसीर नो जिते इस दी मिटी व निभाया सी, ते कदी वी एक दाना मंडी नहीं विच जया सी, तो डियर स्टूडेंट्स, आज जैसी इस वीडियो विच सफा नंबर 14 ते 15 दी रीडिंग प्लस डिसकशन कीती है, तुसी इना दोना सफिया नु कार विच थोरोली रीड करना है, अगली वीडियो विच असी सफा नंबर 16 ते 15 दी रीडिंग करांगे, तिल देन गुडबाई